और स्पेशली इंग्लिश मीडियम वालों को तो और ही ज्यादा लग रहा होगा, क्योंकि मैं ये बोर्ड पे सारा हिंदी में काम कर रहा हूँ, शब्द केवल इंग्लिश के बोल रहा हूँ, इसलिए इंग्लिश वालों को दिक्कत आ रही है, थोड़ी थोड़ी आ रही है। और अभी तो मैंने बहुत इंप्रूव कर दिए। आज से जब 2013 में, 14 में, 12 में पढ़ाता था, तब मुझे एक भी सेंटेंस इंग्लिश में बोलना नहीं आता था, कोई नहीं बोलता था, मैं शब्द टर्म है वो बोल देता था इंग्लिश में केवल, ठीक है। और तो भी उस जमाने के इंग्लिश मीडियम के लोग मुझसे पढ़ लिए, धन्य हैं वो लोग, पता नहीं कैसे पढ़े होंगे। और फिर भी thank you बोलते हैं, पता नहीं कैसे बोलते हैं thank you. मैं उनको बोलता हूँ कि thank you तुम लोगों ने जो है, तो उसकी तुलना में अभी इंग्लिश बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गई, हो गई, क्योंकि मैं विशुद्ध रूप से मारवाड़ी मीडियम का हूँ। मैं ये भी नहीं कह सकता कि मैं हिंदी मीडियम से हूँ, ठीक है, क्योंकि हमारे उधर जो है वो शुरुआती मारसा जो है वो किसमें पढ़ाते थे? मारवाड़ी में पढ़ाते थे, ठीक है। तो इसलिए हिंदी भी हमने तो कॉलेज में आके मुश्किल से सीखी है, और उसमें ही जोधपुर के अंदर रह के आप जो है हिंदी नहीं सीख सकते। जोधपुर वालों को अपनी बोली से बहुत प्रेम है, और कोई थोड़ी सी हिंदी बोलने की कोशिश, मारवाड़ी छोड़ के हिंदी बोलने की कोशिश करता है तो सीधा ओ आयो नहीं अंग्रेज गटोए। अरे भाई अंग्रेजी नहीं बोल है, पर हिंदी बोलने वाले को भी वहां क्या मानते हैं, और ऐसे व्यंग्य कसते हैं, उसको बोलने नहीं देते। तो हिंदी मैंने तो मुश्किल से सीखी है। तो और हिंदी मीडियम वालों जिसे हिंदी ढंग से बोलनी नहीं आती थी, और वो भी मैं इंग्लिश में इतने लिखवा देता हूँ, तो इसका मतलब है तुम भी सीख सकते हो। मेरे जैसा आदमी सीख सकता है तो कोई भी सीख सकता है भाई। इसलिए इंग्लिश में तुम घबराना मत कि इंग्लिश 80 नंबर का पेपर होता है, और अभी से ही थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस रखना इंग्लिश की। और इंग्लिश एक लैंग्वेज है जस्ट। इंग्लिश क्या है? इंग्लिश कोई सब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट होता है तो जरूर किसी को समझ में आता है, किसी को समझ में नहीं आता। लेकिन लैंग्वेज में ब्रिटेन के अंदर जो काले गूंगे बहरे भी होते हैं और मंदबुद्धि जो होते हैं, जो भीख मांगते हैं भिखारी, वो भी कौन सी भाषा में मांगते हैं? और वो भी फराटेदार, मंदबुद्धि और भिखारी भी फराटेदार अंग्रेजी बोलते हैं। तो अगर वो सीख सकते हैं इतने कम दिमाग के साथ, तो उनसे तो कम से कम अपना दिमाग ज्यादा ही है। तो इसलिए लैंग्वेज है वो एनवायरनमेंट, कैसे एनवायरनमेंट में रहते हैं, कैसे आप अपने दिमाग में आप मान्यता क्या रखते हैं कि मुझे ये लैंग्वेज सीखनी है या नहीं सीखनी है, मैं इसे सीख सकता हूं और इससे मुझे सीखनी है, इस तरह का भाव अगर रखोगे तो ये आपके लिए मुश्किल नहीं है। और इसके लिए रोजाना जो है वो चार पांच, सबसे पहले वोकेबलरी अच्छी कर लो। इंग्लिश अगर इंग्लिश का भय अगर आपको दूर करना है तो वोकेबलरी इंप्रूव कर दो। रोजाना के पांच सात शब्द जो है नए इंग्लिश के आप सीखो। एक डायरी बनाओ, उसमें पांच सात शब्द सीख लिखो और उनके जो मतलब है वो याद करो अच्छे से। और धीरे धीरे जो ही आपके ये शब्द जो है 200-300 तक पहुंचेंगे, तब आप जो है इंग्लिश में कंफर्टेबल फील करना शुरू कर दोगे।
ओके, इंग्लिश इस समय ग्लोबल लैंग्वेज है और ये कमजोरी नहीं रहनी चाहिए। आपको इतनी इंग्लिश तो आनी चाहिए कि कोई बोले तो आप समझ सको, और टूटे फूटे शब्दों में अगर सामने वाले को समझाना है तो अमिताभ बच्चन की फिल्मों में समझाता है जैसे वैसे, कैसे पुरानी फिल्म देख लेना अमिताभ की, ठीक है। हाँ तो।